सभी भाइयों को नमस्कार, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल सनसनीवाल dairy farm पे। सामने देख पा रहे हैं रोशन भाई को और बहुत ही शानदार शानदार नस्ल की जोटियां और भैंसें आज आपको देखने को मिलेंगी। और रोशन भाई के यहाँ जब हमने वीडियो बनानी शुरू की थी तो ऐसा जब मेरे ख्याल से सर्दियों के टाइम की थी तो थोड़ी सी जो कम रेट की भी ज़्यादा भैंसें होती थी, लेकिन आजकल रोशन भाई के पास हम देख पाते हैं बहुत ही शानदार शानदार क्वालिटी की murrah नस्ल की जोटियां शायद ही इस एरिए में किसी और भाई के पास बिक्री के लिए उपलब्ध ऐसा पशुधन मिलता हो। तो रोशन भाई से बात करेंगे, डिटेल से जानकारी लेंगे। बताना चाहूँगा Kaswan Dairy Farm से ये वीडियो लेके आ रहे हैं और आप जो भाई वीडियो देख रहे हैं वो थोड़ा टाइम निकाल के वीडियो देखें। आज की वीडियो में आपको शानदार से शानदार जोटियां देखने को मिलेंगी। भाई साहब से बात करेंगे। रोशन भाई सरसाना से बालसमंद और चौधरीवास के लगभग बीच में पाँच पाँच सात सात किलोमीटर की दूरी पे भाई का गांव है। इनसे बात करते हैं, पूछते हैं। भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार भाई साहब।
रोशन भाई, आजकल तो शानदार शानदार जोटियां लेके आने लगे आप।
हाँ जी, हाँ जी।
तो अ, अभी फिलहाल वैसे बात करें तो बिक्री किधर की ज़्यादा कर रहे हो?
अभी एक रायपुर का अभी गाड़ी भेजने ऑर्डर हुआ जी।
हाँ हाँ।
अभी उसकी चार भैंस हुई है, छः भैंस भेजनी है।
हाँ हाँ।
छः पूरी हो गई थी, पर दो भैंस बीमार होने के कारण अभी चार ही हुई है।
अच्छा, तो जो बीमार हो गई थी वो रोक दी भैंसे?
हाँ जी, हाँ जी। हाँ, वो कैंसिल कर दी।
वो कैंसिल कर दी, ठीक है।
हाँ जी।
तो एक नंबर को खोलो भाई। बताओ रोशन भाई, शायद बच्चा देने वाली है?
हाँ, बच्चा देने वाले, दूसरी बार बच्चा देगी।
दूसरी बार बच्चा देगी। देखिए खुल के चलेगी तो थोड़ा आपको देख पाएंगे। कौन सी बार बच्चा देगी रोशन भाई?
दूसरी बार बच्चा देगी।
दूसरी बार। और कितना दूध निकाल देगी?
पहले ब्यात में पंद्रह लीटर दूध दिया भाई।
पहले ब्यात में पंद्रह लीटर, दूसरी बार बच्चा देने वाली। कितने दिन बाकी हैं जी?
अभी चार दिन बाकी है।
चार दिन बाकी।
लिया?
देखिए बहुत ही शानदार जोटी, बहुत ही बढ़िया।
लिया?
ये देखिए अडर की क्वालिटी, थनों की क्वालिटी, सींगों की क्वालिटी, चमड़ी बिल्कुल पतली। जितनी भी बात करें जोटी के बारे में उतनी कम, बहुत ही बेहतरीन। और बालों की कटिंग भी कर रखी है भाई ने। थोड़ा सा रेडिश टाइप से जो कलर देख पा रहे हैं आप, वो उसका कारण ये है कि ताज़ा ताज़ा बालों की कटिंग की है। पूंछ में शायद कोई भी बाल वाइट नहीं है। और अडर देखिए बहुत ही बढ़िया, चारों थन काफ़ी दूरी पे, मुट्ठी के आकार के थन है बिल्कुल। और रोशन भाई के पास बहुत ही सुंदर जोटियां, ये देखिए बिल्कुल छोटा सींग है, जैसे एक उंगली भी इसके बीच से ना जाए इस टाइप का।
बहुत ही बेहतरीन। इससे आगे दो नंबर पे ये बताओ जी,
ये दूसरी बार बच्चा दिया, सुबह ही खींच से खाली हुआ है जी।
सुबह कितने बजे खाली की है खीस?
ग्यारह बजे खाली किए।
सुबह ग्यारह बजे खीस से खाली किया।
हाँ।
देखिए अभी शाम के पाँच बजे हैं, पाँच बजे ये वीडियो बना रहे हैं। तो भाई साहब इनकी कीमत नहीं पूछी पहले वाली की और इसकी
ये तो बच्चा देने के बाद में ही कीमत तय करेंगे जी, और इसका भी दूध तैयार करके फिर ही कीमत बताएँगे।
और इसकी दूध तैयार करके कितना दूध दे देगी भाई साहब ये?
हाँ जी। अठारह उन्नीस किलो की उम्मीद है जी।
अठारह उन्नीस किलो दूध देना चाहिए। देखिए बहुत ही खूबसूरत जोटी, पीठ पुट्ठा बहुत ही बढ़िया, हेल्दी है, वजनदार है, ऐसा नहीं है कि कमज़ोर जोटी है।
और नीचे कटी है जी।
सींग देखिए बहुत ही बढ़िया, साथ में कटड़ी है, साथ में कटड़ी है।
ना कटड़ी है जी।
ये इधर जो बैठी है बिल्कुल छोटे सींग की साफ सुथरी जोटी है। ये देखिए थनों की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया। मुट्ठी के आकार से थोड़े से बड़े थन दिखाई दे रहे हैं, लेकिन काफ़ी मजबूत जो है मुट्ठी, जो मोटाई है वो बहुत बढ़िया है थनों की। पीठ की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी। जो एक नंबर पे जोटी हम देख पा रहे हैं उससे वो ब्याई नहीं है, ये ब्याई हुई है, लेकिन इससे थोड़ी सी हेल्दी भी ज़्यादा है। इससे आगे तीन नंबर पे एक और खूबसूरत जोटी, दूसरे ब्यात की
ये दूसरे ब्याह हाँ जी, नीचे कटी है, अभी तेरह लीटर दूध तैयार है जी।
तेरह लीटर दूध तैयार। कितने दिन की ब्याई में?
आज पाँचवा दिन है जी।
पाँच दिन की ब्याई में तेरह लीटर दूध तैयार है। इसकी क्या कीमत रखी है जी?
एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये।
एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये की बेचनी है। देखिए बहुत ही बढ़िया साफ़ सुथरी जोटी, बिल्कुल एक पच्चीस में भाई के यहाँ बिक्री के लिए उपलब्ध है। सींग काफ़ी बढ़िया, मुट्ठी के आकार के थन है इसके भी। और क्वालिटी के बारे में जो भाई वीडियो देख रहे हैं, क्वालिटी के बारे में आप ज़रूर साथ साथ कमेंट्स करते रहें कि आपको कैसी लग रही है भैंसों की क्वालिटी। बहुत ही शानदार नीचे से बनी हुई है भैंस, साइज मीडियम है, ज़्यादा ऊंची नहीं है। जैसी भी बात हमें वीडियो में पशु के बारे में सामने दिखाई देती है वैसी आप भाइयों तक ज़रूर पहुंचाने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे डेयरी वाले भाई इस बात से हमसे बुरा भी मान जाते हैं, लेकिन हमारा काम केवल आप जो भाई वीडियो देख रहे हैं उन तक अच्छी जो जानकारी है, एग्जैक्ट जो हंड्रेड परसेंट जो सच्चाई की जानकारी है वही पहुंचाना है। ये बताओ जी, बिकी हुई है या बिकने वाली है?
ये पहले ब्यांत की है जी। ये रायपुर जाएगी।
रायपुर कितने की दी है भाई?
एक लाख दस हज़ार रुपये की दी। अभी दस किलो दूध तैयार है जी, अब पाँच छः दिन का बच्चा है
पाँच छः दिन की ब्याई, बिल्कुल छोटे सिंह की जोटी देखिए, और दस किलो दूध पाँच दिन की छः दिन की ब्याई में है, तो बहुत बढ़िया तेरह किलो दूध निकाल देगी।
तेरह लीटर दूध आराम से दे देगी।
एक लाख दस हज़ार रुपये की बेची है। साफ सफाई देखिए जोटी की बहुत ही बढ़िया है क्वालिटी, जैसा कि मैं कह रहा हूँ आप पिछली वीडियो उठा के देख लें भाई की और अब की वीडियो देख लें, ज़मीन आसमान का जो फ़र्क है क्वालिटी में। बहुत पशुधन हमने भाई के यहाँ से एमपी जाता हुआ देखा, बहुत शानदार क्वालिटी का। आज कुछ ना कुछ एमपी जो पशु जा रहे थे उनसे भी अच्छी क्वालिटी का पशुधन हमें देखने को मिल रहा है। ये चांस की बात है, कोई भी व्यापारी जो है अच्छा पशुधन नहीं लेना पसंद करता है, लेकिन मार्केट में कैसा मिल रहा है, कैसा बिक रहा है, वही लेके आएगा। ये बताओ जी।
ये दूसरे ब्यांत में है जी, और अभी खींच से खाली हुआ है।
हाँ हाँ, अच्छा, बिकी हुई है, बंद ही रहने दो।
हाँ जी। हाँ बिकी हुई रायपुर जाएगी।
कितने की बेच रखी है?
एक लाख रुपए की।
एक लाख रुपए। कितना दूध दे देगी रोशन भाई?
दे दे आराम से, चौदह किलो आराम से दे देगी।
चौदह किलो।
हाँ जी।
ये बताओ आगे वाली।
ये तीसरे ब्यांत की है जी। अभी तेरह चौदह लीटर दूध तैयार है जी, नीचे कट्टी है।
तेरह चौदह तैयार, कितने दिन की ब्याई में?
ब्याही होगी जी सात आठ आठ दिन की हो गई।
अच्छा, तो ये कितने की दी है भाई?
एक लाख सात हज़ार रुपये की दी है।
एक लाख सात हज़ार की दी है। देखिए साफ सुथरी वजनदार भैंस है और वीडियो रायपुर जाएगी, ठीक है।
ये भी रायपुर जाएगी।
छः भैंसें जानी है रायपुर,
हाँ छः जानी अभी चार हुई है जी।
चार हुई हैं फाइनल, ठीक है। देखिए बहुत ही बढ़िया, ले आओ भाई, वजनदार भैंस है, काफ़ी बढ़िया वजनदार। ये आगे वाली भैंस खोलो भाई इसको।
ये तीसरे ब्यांत में है जी।
तीसरे ब्यांत की कितना दूध निकाल देगी रोशन भाई?
निकालना जी चौदह पंद्रह किलो आराम से देगी जी।
अच्छा, ये कितने की दी है?
अपना सौदा बोल के जी है
कितने की दी है?
एक लाख आठ हज़ार रुपये की दी है।
एक लाख आठ हज़ार रुपये की दी है, चौदह किलो दूध बता के दिए। देखिए जैसे जिस हिसाब की क्वालिटी आज आप देख पा रहे हैं वीडियो में, अगर बहुत सारे भाई हैं जो इसको बीस किलो की कह के और भी महंगे दस बीस तीस हज़ार महंगी बेच सकते थे, लेकिन रोशन भाई का जैसे कि मैं लगभग मेरे ख्याल से तीस परसेंट वीडियो में लिखा है कि बड़ा शालीनता से काम करते हैं, शालीनता से बेचते हैं। आप बात भी करके देखेंगे तो बिल्कुल आपको ये लगेगा कि बिल्कुल साफ़ सुथरी सच्ची बात है भाई के पास, और कभी कोई धोखाधड़ी, जैसा कि भाई ने बताया वीडियो के शुरू में ही कि दो भैंसें इन्होंने कैंसिल कर दी जो रायपुर जानी थी, तो शायद ही आपको किसी और dairy farm पे इतनी बढ़िया साफ़ सुथरी बातें देखने को मिले, सुनने को मिले। ये बताओ जी, पहले ब्यांत की है, कितना दूध दे रही है?
ये पहले ब्यांत की जी। अभी दस किलो दूध तैयार है जी।
दस किलो। कितने दिन की ब्याई में?
ब्याही होगी जी, दस दिन की हो गई।
ये कितने की बेची है जी?
नहीं बेचनी है पचानवे हज़ार रुपये की।
पिचानवे हज़ार की बेचनी है, दस किलो दूध तैयार है। देखिए साफ़ सुथरी जोटी बिल्कुल, और भाई के पास बिक्री के लिए उपलब्ध है। आगे वाली भी दिखानी है जी, तो ये भी बिकी हुई है।
हाँ दिखा दो। नहीं बिक्री के लिए।
अच्छा, ये भाई सिंग टूटी हुई जो है ये
ये अभी दूध निकल के आई है जी, खीस से खाली हुई है।
आज ही, अच्छा शाम को ही निकल के आई है या सुबह?
हाँ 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 अभी दो ही घंटे में।
दो घंटे। तो ये कितने की बेचनी है जी? कितना दूध दे देगी?
बन दे दे तेरह किलो दूध आराम से जी।
कितने की बेचनी है?
बानवे हज़ार रुपये की।
बानवे हज़ार रुपये की बेचनी है, तेरह किलो दूध दे देगी। देखिए साफ़ सुथरी जोटी है, एक सींग ज़रूर टूटा हुआ है जो कि पहले ही वीडियो इसके बारे में बात करने से पहले ही हमने आपको बता दिया। बानवे हज़ार रुपये में तेरह किलो दूध जो है आराम से निकालेगी। और हमारी जो भैंसें हैं, बहुत सारे गुजरात के भाई हमसे बुरा भी मान जाते हैं, लेकिन रियलिटी ये है कि कम खा के लगभग दूसरी ब्रीड से डबल दूध देती हैं पूरे साल में। ये बताओ जी,
ये यूपी जाएगी जी, अलीगढ़।
अलीगढ़ कितने की बेची है?
हाँ एक ऑर्डर हुआ है, उसमें दोनों अस्सी के हिसाब से देनी है जी।
अस्सी हज़ार के हिसाब से।
हाँ जी हाँ जी।
खोलो भाई, तो कितनी भैंसें जाएंगी जी?
आठ भैंस जाएगी।
आठ भैंस जाएंगी अस्सी के हिसाब से। कितना कितना दूध दे देंगी वो भैंसें?
दे देगी बारह बारह किलो दूध आराम से जी।
दस बारह किलो दूध दे देंगी देखिए। और अस्सी हज़ार में दस बारह किलो दूध की भैंस देना भी मैं कहूँगा बड़ी बात है, क्योंकि फ़िलहाल थोड़ा थोड़ा मैं कहूँगा डिलीवरी का सीज़न शुरू हो गया है, तो रेट भी थोड़ा बहुत जो है पशुओं का कम होने लगा है। ये बताओ जी, अस्सी में ही दे रखी है, ठीक है।
ये भी साथ में जाएगी अस्सी हज़ार रुपये। हाँ जी हाँ जी।
ये खोलना भाई एक बार, ये देखिए अस्सी हज़ार में मेरे ख्याल से भाई तो दस बारह किलो कह रहे हैं, बाकी मेरे हिसाब से जैसी जैसी भैंस दिखाई दे रही है उस हिसाब से चौदह चौदह पंद्रह लीटर दूध देना चाहिए, जैसा अडर फिलहाल है। जोशीले अडर की चारों थन देखिए काफ़ी दूरी पे, बढ़िया। और लेकिन भाई ने बताया कि बारह किलो के हिसाब से इन्होंने दी हैं। ले आओ भाई, बहुत ही बढ़िया। तो ये देखिए आज की वीडियो Kaswan Dairy Farm से हम लेके आए। जो भाई वीडियो देख रहे हैं आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताना आपको कैसी लगी वीडियो। और रोशन भाई से आप जुड़ना चाहते हैं, इनसे भैंस लेना चाहते हैं तो आप इनके फार्म पे पहुंच जाएं या दो टाइम दूध वीडियो कॉल पे देख लें। बहुत सारे भाई ऑनलाइन भी लेना पसंद करते हैं। तो काफ़ी बार हम ये बात कहते हैं कि हम केवल माध्यम मात्र हैं वीडियो आप तक पहुंचाने के, डेयरी वाला है उसका नंबर पहुंचाने के, एड्रेस पहुंचाने के। क्वालिटी आप देख सकते हैं पशुधन की। जब भी हम भी पशुधन लेते हैं तो दो टाइम दूध निकाल के ही लेते हैं। और रोशन भाई की खासियत आपको मैंने काफ़ी सारी बातें बता दी बीच बीच में। आप इनके यहाँ आके खुद इनसे बात करेंगे, मोबाइल से बात करेंगे या खुद आके देखेंगे तो वो बातें आपको ये ज़रूर एहसास होगा कि सुरेंद्र भाई ने जो कुछ भी कहा वो बिल्कुल सही कहा होगा। ठीक है भाइयों, सभी भाई जो भी वीडियो के लास्ट तक बने रहे, सबको मेरी तरफ से नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम, सलाम।